हेलो स्टुडंट्स, मुँँचु सावल्या सर अने प्रुष्ट रसाण विद्नान चेप्टर ना आ 26 तेले के 26 मा लेक्चर मा आपने नवो टोपिक लेरेयाँचे मिसेल रचनानी क्रिया विदी समझवाता अने प्रुष्ट शक्रियपदारा जेमा आपने सावू डिटरजान एंग वाद करें कि सावू डिटरजान धेवा प्रुष्ट शक्रियपदारा विद्ना बनावी शक्येचे .द्सेल शक्यों है diesem साबु विशे तमें दुरोन दसमा भणी चुक्या जो साबु ए फेटी एसिड नोनो सोडियम ख्षाल छे फेटी एसिड एकले सीड अगनो ए समुधरावता कार्बोक सिलिक एकले कार्बनिक एसिड साबु मा जे फेटी एसिड वप्राई छे उच फेटी एसिड छे उच फेटी एसिड नो अर्थत असे जे नू आणिय दल ए घणू उचू छे अथवा जे गणी लांबी खार्बन सुंकला धरावे छे एने उच फेटी एसिड के वए दाखला तरी के आपड़े वनस्पती तेल अथवा आपड़े जे खाद्य तेल नो उप्योग करिये छे ए बदा उच फेटी एसिड छे सो देट के साभू ए उच फेटी एसिड ना सोडियम के पोटेश्यम ख्षार छे तेनू सामान्य सुत्रा आर सी डबलो एने छे अहीं आ सोडियम ने बढ़ले के एटले के पोटेश्यम ने सम्यापड दर्शा भी शकाए तेनु सामाने सुत्रा R-C-O-N-A छे अवे आ आर छे ए हाइड्रोकार्बन सुंकला छे एकले खुब लाम्बी आइड्रोकार्बन सुंकला दरावता कार्बोकसली कैसीड एनो सोडियम अथ्वा पोटेश्यमक्षार आपडे साभू तरीके विचारी शके दाखला तरीके एक उदार लख्यू जे CH3, CH2, सोल वखर C-O-N-A जेने सोडियम स्टियरेट के वाई वेजार दिमित्रो स्टियरिक असिड स्टियरिक असिड नु सुत्र जे CH3, CH2, सोल वखर C-O-H अन्ने एमाँ थी H-प्लस नु विस्था पन एने प्लस वडे था है त्यारे आपनने जे ख्षार मले ए स्टियरिक असिड नो सोडियम ख्षार के वासे स्टियरिक असिड फेटी असिड छे एकले फेटी असिड नो सोडियम ख्षार साबू एकले आपने यहां उदारन तरीके सोडियम स्टियरेटी हो लिदू छे साबू ने पाणी मा ओगालता तेनू वियोजन R C W O minus औने N A plus जारे पाणी मा साबू जसे तेरे पाणी मा साबू द्राव्य थाई औने R C W O minus औने N A plus एवा बे भार मा थवा तो बे विरूत विजबारीत आयनों मा वियोजित थाशे यहले लख्यु जे साभूने पाणी मां ओगालता तेनु आर सी डबलो माइनस अने एने प्लस आयनों मां वियोजन धाय छे अहीं आर सी डबलो माइनस आयन नीचे मुझबना बे भाग धरावे छे पहलो बाद छे जल विरागी जेने हाइड्रोफोबिक भाग केवाई ते लामबी हाइड्रोकारबन स्रुकला आर दरावे छे अथवा तो आजे आरसी डबलो माइनस जे चे रूणा अईन यहमा आजे आर छे यह लामबी हाइड्रोकारबन स्रुकला चे में बांड आर तरीके दरसालों छे तेने अध्रुविय पुछपण कहे चे, विद्यार दिमीतो अध्रुविय अने ध्रुविय, तो जे बंधारण मा कोईपण बंध ये ध्रुविय न होए, ये बंधारण अध्रुविय के लाए, एटले हाइड्रोकार्बन सुंखला मा क्यारे कोईपण बंध ये ध्रुविय पाणी की अपा कर्षण अनुभगे चे, कारके आपने 11 साइंस मी अंदर आइड्रोकार्बन चेप्टर बन्याची, एनी अंदर आपने स्पष्ट्री करण करेलू छे, क्या आलकेन, आलकेन, आलकाइन, अने एरिन, आ चारे चार आइड्रोकार्बन सेयोजनों, ये पाणी मां ओगलता नाथी, एकले अहीं लग्यू छे, ते पाणी की अपा कर्षण अनुभगे चे, बीजो बाग छे जल अनुरागी, जल अनुरागी नों मतलब थाई, जे पाणी की आ कर्षणाई, तो जल अनुरागी एनने आइड्रोफिलिक, एउपन केवासे, ते द्र द्रुविया समू, आपने आर CWO माइनस चे, एमा आर एड्रोकार्बन भार छे, जे जल वीरागी छे, बाकी वद्यों CWO माइनस, एकले मैं अहीं लग्यू छे, ते द्रुविया समू, आप बॉंड CWO माइनस, बॉंड आपने क्यारे पन समू माटे अमने सा बॉंड दर सालता होये छे, तो ते द्रुविया समू, बॉंड CWO माइनस चे, तेने द्रुविया आईनिया सिर्स पन करे छे, फक्त द्रुविया सिर्स पन करी शकाए छे, तो आटलो भाग CWO माइनस, एने विजबारी भाग करी सकाए, अने विजबारी भाग एकले द्रुविया आकर्शित होई छेली। विध्याति मित्रों आपणे COO समू एनू बंदारण जो ये तो आ प्रकार मुझे कार्बन ओक्सीजन बंद दुरुवी अहोई अने दुरुवी अहोई अने काहने ते पाणे की आकर्शित होई अने में किदू ये प्रमने कार्बन ओक्सीजन बंद दुरुवी होई थी तेने दुरुवी आये ये सिर्स पड़ कहे छे जेने नीचे मुझब समझी शकाया आ बे भाग मी जे वार्थ करी रहा छी है एने आपणे आ बंदारण द्वारा समझी शक्ये छी है विद्यार दिमित्रो आपणे जे सामुनु उदारण लिदू सोडियम स्टियरेट तो एज सोडियम स्टियरेट नू बंदार नहीं दर्सावेलू छे तम्ये पहला थी जो ही शकोचो CH3 तो आँ CH3 छे एमा आ ओक्सिजन माइनस अने एने प्लस छे अगरे एज जे छे ए सोडियम स्टियरेट छे अहीं आपणे आउ सुत्र दर्सावेलू छे एज वस्तु आज C17H35COO एने तरीके दर्सावेलू छे विध्याति मित्रों यहां COO- अने एने प्लस जे अहीं आपणे दर्सावेलू ना थी पन जली आद्रावन माँ जयारे यह जसे त्यारे एने प्लस आयन वियोजित थे जसे अने आज ए स्टियरेट आयन छे ए अलग आखो यह बलतावेलो छे N A PLUS A N आपणे दर्सावेलो ना थी N A PLUS A N CY नो जे हिस्सो छे एने स्टियरेट आयन के वाई तो आख्ये आखो श्टियरेट आयन छे पर तमें जोई शको छो के C O O minus वालो हिस्सो छे एने में आ लाल डोटेड लाइन थी अलग करेलो छे एने ज सगड़्या कांच तरीके में अलग थी इंडिकेट करेओ छे ए जल विरागी पुछे छे आनो आज श्टियरेट आयन एने आपड़े आ बंधरेखा बंधारण तरीके दरसा दिये तो आपड़े अध्यार साइंस नी अंदर आ वस्तु भणी चुक्या छे बंधारणों कार्ब विरागी उच्छ छे अने जे सरकल थी आपड़े बतावेलो भाग छे एने में या एक सरकल अज बतावी दिदू छे अने जल अनुरागी स्थीर्ष छे आ सेकंड बोड़वर्क मा आपड़े मिसेल रचनानी क्रियावी दिनू आगल अध्यास करी रहा छे ले अहीं एक आक सबू ठीरिक एसिदनों सोडियम ख्षाद फेटी एसिदनों सोडियम ख्षाद व्यवहार मां आपड़े करियाणनी दूकाने अथवा एक व्य दूकाने जे अने तेली ओ साबू मा गि एपने आपन अपने जे आपे एने साबू कहवाए पने एना बड़ले डीटरजंट सा साबू ना कहवाए, डिटर्जन्ट गोटी अत्वा डिटर्जन्ट केक एउ कहवाए, तमें येना पेकिंग उपर जो सो, तो जे तेलियो साबू छे एना उपर सौप एउ लख्यू असे, जेनू गुजराती साबू थाए, पर पिलो डिटर्जन्ट साबू असे तो येना मतलब ए चे, के जे साबू आपणे जेने बोली रहाँ चे, अत्वा संजी रहाँ चे, ए साबू भास्तौमा तेलियो साबू छे तो आपणे डोल पाणी नी भरिया चे औने एमा आपणे थोड़ो, मतलब साबू आज मा पकड़ी, अन्ने पचि पाणी मा नाखी, तो ये सा साबुनु मदद्रामन के बासे तो आपने किजु ए प्रमाणे कि साबु श्टीरीक एचिरनों सोडियम शार छे साबु पाणी मा द्राव्या थाई अटले एक शार नू वियोजन थसे एने प्लस आयन अने स्टीरेट आयन माटे आपने आर सी डबलो माइनस एवी आपने संग्याली दी तो ए बनने वियोजन थे आने छुटा पड़ से पन स्टीरेट आयन छे एनी इनी अंदर बे भाग छे आपने जे प्रथम बोर्दर्क जल विरागी भाग छे अने सी डबलो माइनस छे ए जल अनू रागी एट्रोफिलिक भाग छे तो जे थोडो एकले के मंद अत्वा ओछी मात्रानों साभू द्राव्य थे ओछे एना बदा जे श्टीरेट आयन ए पानी नी सपाटी उपर आरिते गोठवा छे एना जे सी द्रुविय आयनी सीर्स तरीके उलख्ये छे ए द्रुविय आयनी सीर्स ए पानी नी अंदर कारणके ए पोते पानी थी आत्रसायली स्थीती ना होई छे एले पानी नी अंदर रेवा प्रयात न करे छे जाले हाइड्रोकार्बन सुंकला आर ए बीन द्रुविय होई छे ए प पाणी दी बाहर नी तरफ रेवानों प्रयात न करें चें, एले आ प्रमाणे पाणी नी मुप्त सपाटी उपर जेटला पन रूण आयानों एक बीजाना अपा कर्ष्णनी मरियादा बाहर रहे, बरवल ए प्रमाणी ये गोठवा आसे, सो धेट, के अहीं लग्यू छे, आकरूती माँ दर्साय उचे, टे मंद ग्रावन छे, साबूनू, अने बदा ज श्टियरेट आयन, आगी रिते पाणी नी सपाटी उपर आजर छे, ए गी रिते बता वेला छे, अहीं आप्रथम आकरूती ने आकरूती ये कजू छे, उद भूती ए, एस ऊघे, तो जली युद्द्रावन ना साबूनी नीची सांघरत आए, पानी सपाटी उपर, स्टियरेट आयनू नी गूठ्होणी धर्साबे, छे, अने आगूठ्होणी कर्या प्रकादि में छे, तो जली य ग्रावन मां नीची सांघरत आए, आर पाणि मां आजर होई, ते रिते, जार हाइड्रोकार्बन सुन्कला आर पाणि थी दूर रहे ते रिते, पानि थी दूर रहे वा मासे सपाथी नी बाहर नी तरब रहवानो प्रयत्न करे छे, आपने आतुर्ति मां देखाए छे एनू आ बाना में छे परन्तु क्रांतिक मिसेल सांध्रता आए, अवे क्रांतिक मिसेल सांध्रता नी जे व्याक्या छे, बरोर ये आपड़े लेक्चर नूमबर 25 मां बनेला छे, के अमुद चोकत सांध्रता थी उची सांध्रता एज मिसेल रचना शक्य बने छे, अनि ए सांध्रता ने आपड़े क्रांतिक मिसेल सांधरता केगे छे, तो क्रांतिक मिसेल सांधरता आये, अवे क्रांतिक मिसेल सांधरता करता हुँची सांधरता होई, तो पन मिसेल रचना शक्त्य छे, तो अहीले तुझे परत्तु क्रांतिक मिसेल सांधरता आये, आ रूनायनों, अवे क्रांतिक मिसेल पर आपने फोकसिंग करिये छें पाणी तरफ केंद्र त्या घीरी ते खेंचाएला रहे ते मज आइड्रो कार्बन सुंकला केंद्र गामी रहे ते प्रकारे समुझ चाई थेने गोळाकार बनावे छें अबे विद्यार्दी मित्रो आपड़े आ प्रमाने समझीजू वधारे साबुद्राविय थसे एटले वधारे प्रमानमा स्टीयरेट आयानो अने एने प्लस आयानो आ द्रावन नी अंदर पाणी नी अंदर आजल थसे हवे स्टीयरेट आयानो जितला पण छे एनी पासे बे भाग छे हाइड्रोकार्गन भाग छे पाणी थी दूर वालवानो प्रयातना कर से अने तेलो सीर्स सी डबलो माइनस वालो जे भाग छे जेने आपडे द्रुवी असीर्स द्रुवी आयनी असीर्स तरीके ओड़के छे ये पाणी थी आकर सायली स्थीती मार एवानो प्रयातना कर से पन हवे घटना आवी बन से के मुक्त सपाटी जे पातर आपड़े पसंद केरू छे नी मुक्त सपाटी नू जे कहीं सेत्र जे बदा एक बीजा नी नजिक नजिक आउसे तो अप्पा कर्ष्ण अनुगोँ से एतले घटना सु बन से घटना आवी बन से के आ बदास टीरेट आयनो ए पाणी नी बहार निकलवानों प्रयतन नहीं करे परन्तु पछी पाणी नी अंदर दाखल थासे अने पाणी नी संपर्क मा रहे अने जे हाइड्रो कार्बन पुझ जे अद्रूवी अछे ए पाणी थी दूर तरफ रहे एटले के अंदर केंद्र तरफ रहे जेना ती सु तसे आ इस सामा थी पाणी बहार तरफ धके लाई जासे आ घटना आप मेडे जुत तसे अने एवी घटना थी जे ಗोडा स्वरुक नो सुक्ष्मकं अस्तित्व मावे छे इस मिशे ज़ुकत लेगे फदित ही जो परांत करांतिक मिशेल संद्रता आे एटले साproduction मा उंची संद्रता आ रून आयानो नो ए तेना सी डबलो माइनस सम्मू हो पाणी तरफ खेंचाएला रहे तो में जो आपने गोडा ने भी चाहिए, तो गोडा नी बहार सपाटी तरफ नो जे बाग छे पाणी निस पर सेलो छे, एत्वा तो पाणी ना संपत माँ छे, एतले रून आयन रूपी समुजे छे ए पाणी तरफ खे चाहेलो रहे तो पाणी तो कैंचे तो गोडा नी सपाटी तरफ हीड़ोकार्बन सुख्ला कैंद्र गामी तो तम्येगा में रहा है तया आ? संबस्चाहि पाठ्य पूश्टक नी अंदर आकृती जो सो तो इमां पात्र नी अंदर आवी रचना बतावेली न थी ए पात्र वगर बतावेली छे अन्हें अहीं आ पात्र मां आ रचना बतावेली छे अने एतला माटे के में यू समझाविनू के बध्धास्ट इयरेट आयानू ए पाणी नी सपाटी, मुक्त सपाटी उपर एकत्री थाई सक्से, नहीं ताहन के जे रून विजबारित शीर्ष छे, एनू अपाकर्शन ए प्रबढ़ हसे, अने तेकी पाणी नी अंदर दाखल थ अने पाणी नी अंदर ये आवी मिसेल रजना बनाव से, अने ए समझूती सपष्ट करवा माटे में यहीं पात्रणी अंदर थाई छे, एना माटे में आकरूती आ प्रकार्दी दूरी छे, तो लग्यू छे, आकरूती बी, ए जलिया ग्रावण मां साबू नी क्रांतिक मिस मिसेल सांड्रत आये, श्टीहरेट आयानो द्वारा बनती आई नी अ मिसेल नी गूठावनी छे, विध्यातीमित्रों परिक्सामा तमने पुछाए, अने तमे पात्र नी अंदर न थी दरसा आता, पाठ्य पुष्टक नी अंदर जे प्रक्माने आपियू छे, ये प्रमान पण दर्शावी शको छो, अन्य आ प्रमाने पन आखरूती दर्शावी शको, छो तो तमें जो में लाझु छे, अईध्रोकार्बन सुँखला, आ बजी जिग-जेक लाइन छे, वदी अध्रोकार्बन सुखला छे, ए मिसेल रुपी गोडा, आ गोडाने मिसेल केवाई, तो म गोड़ा नी बाहिय सपाटी पर रहेलोगो हो अजी। आ प्रमाणे रचातो गोड़ा रूपी समुझ चै, समुझ चै एटले गेतरींग, आपड़ी एल पड़ कई शक्किये। तो आ प्रमाणे रचा तो गोडा रुपी समुझ चाई एक कलील कणो ना कदनो होई छे अने ए जे कलील कणो ना कदनो समुझ चाई छे आ प्रमाणे बैनो छे एने ज आपड़े आइनियम मिसेल तरीके उडखे ची एकले लखे छे जे आइनियम मिसेल तरीके उडखाई छे आ पर तमारे याद राखो जरूरी छे क्या आईनी यह मिसेल रूपी जे गोडो छे गलिलकन छे एमा उच्छा में होच्छा सो आयानों होई छे सोथी वधारे वही शके छे में नोद लखी दिदी छे आ नोद ए आ थियरी नों भाग नथी पन आपने जानता हो आजुए तमने परिक्सामा पूछे मिसेल रूपी तो पन चाले छे लख्युचे सांसलेसी प्रक्षालक यहने डिटर्जेंट के वाए और यह उदाहना प्रे लख्युचे सोडियम लोरिल सलफेट तो सांसलेसी प्रक्षालक सोडियम लोरिल सलफेट यहनुमें यहां राश्यानिक सुत्र लख्युचे सीए 3, सीए 2, 11 ताइमस एसोफोर माइनस एने प्लस तो आज वस्तु जे छे ए जारे पाणी माजासे जारे एने प्लस अन्या अन्या रुद्धियार्थी मित्रो जो तमने आव वीडियो लेक्चर गम्यों होई तो लाइक आप जो शेर कर जो अने सब्सक्राइब पन कर जो अगावना लेक्चर नू रिजन अने पाठ्य पुस्तक नू वांचन करता रे जो आ लेक्चर अंगे कोई पन डिफिकल्टी ह तो मुने वाटसप करी शकाए आभार फरी मलेशू नवा वीडियो लेक्चर मां